Hello everyone, welcome to definite success Pathshala. मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा। भाई आज क्या लेकर आए हैं, आज का वीडियो है class 10th के स्टूडेंट्स के लिए। class 10th के स्टूडेंट जो कि पहली बार बोर्ड देने जा रहे हैं, तो कई चीज़ों से वो काफ़ी घबराए हुए हैं। तो बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, हम सब आपके साथ हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें हम समझाएंगे, चाहे एग्ज़ाम में लिखने का तरीका हो, चाहे क्वेश्चंस किस तरीके से करने हैं, क्या हैं, सभी कुछ आपको बहुत अच्छे तरीके से हम आपके साथ में सब कुछ समझाते हुए चलेंगे। तो चलिए अब class 10th की अगर हम बात करें, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम आपको हिंदी पढ़ाते हैं, तो हिंदी की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपके पास दो बुक्स हैं, व्याकरण है और लेखन है। ये चार चीज़ें हैं जिसे आपको तैयार करना है। इन चारों ही चीज़ों में अलग-अलग तरह की चीज़ें पूछी जा रही हैं, अलग-अलग तरीके से लिखना है। तो जब भी मैं कराती हूँ आपको हर एक चीज़ डिटेल से बताती हूँ। जैसे कि अगर हम बात करें बुक की, तो हमारे पास बुक है दो, क्षितिज भाग दो और कृतिका भाग दो। अगर क्षितिज भाग दो की बात करें तो ये बुक में आपके पास दो खंड आते हैं, ठीक है, एक काव्य खंड है और गद्य खंड है। ये दोनों ही खंड आएंगे, कंपलसरी हैं, और दोनों ही खंडों से अलग-अलग प्रश्न आएंगे। अब कैसे आएंगे देखिए, अगर हम क्षितिज की बात कर रहे हैं तो क्षितिज में जो आने वाला है सबसे पहले आता है हमारा काव्य खंड। तो काव्य खंड में हमारे पास सबसे पहले आएगा गद्यांश, पद्यांश। पद्यांश आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे। फिर उसके बाद आपके पास चार वर्णात्मक प्रश्न काव्यखंड से पूछे जाएंगे, जो छह आपके अध्याय हैं उनमें से। फिर उसके बाद आपका आएगा गद्यखंड। गद्यखंड में किसी भी चैप्टर से एक गद्यांश रखा जाएगा, उस पर पांच बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे और फिर आपके पास चार प्रश्न आएंगे इन्हीं चैप्टर में से। तो ये दो तरीके से प्रश्न आएंगे आपके पास में। सिर्फ क्षितिज ही बुक ऐसी है जिसमें से सिर्फ आपके बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे और किसी से बहुविकल्पीय प्रश्न नहीं आने हैं, ठीक है। दूसरा, यहाँ इस बुक से आने वाले प्रश्न आपके सिर्फ लघु उत्तरीय रहेंगे, जिनके लिए आपको सिर्फ 25 से 30 शब्दों में ही आंसर देना। जो मैंने बोला ना चार प्रश्न वर्णात्मक आएंगे, तो वो वर्णात्मक प्रश्न के उत्तर आपको सिर्फ और सिर्फ 25 से 30 शब्दों में ही देने हैं। आजकल हम इन्हीं प्रश्नों की आपकी प्रिपरेशन करा रहे हैं। जहाँ तक बात करें हम बहुविकल्पीय प्रश्नों की, तो वो हम गद्यांश और पद्यांश आधारित आपको करा चुके हैं। अब हमारा जो चल रहा है वो है आपके वर्णात्मक प्रश्न, जिन्हें मैं करा रही हूँ आपको most important questions के वे में। अब ये जो most important questions हैं, इनमें सभी आपके वर्णात्मक प्रश्न आने वाले हैं। हर चैप्टर से करा रही हूँ, 20 से 25 प्रश्न आपको दे रही हूँ।
अब यहाँ पर जब आती है आपको कोई भी आंसर प्रिपेयर करने की बात, तो लिखने तो हमें मैक्सिमम थर्टी वर्ड तक है, लेकिन तैयारी हम कितने वर्ड तक की करेंगे? तैयारी आप ये मान के चलो आपको फोर्टी वर्ड्स तक की करनी है। अब आप पूछो क्यों? क्योंकि जब हम लिखते हैं तो लिखते समय कई चीज़ें हमसे मिस हो जाती हैं। कुछ कुछ बच्चों को तो पूरी समझ में आती है, पूरी आती है, इवन जितना याद किया उसको और ज़्यादा बढ़ाकर लिखना भी आता है। ज़्यादा लर्न करिए, उसको आप विद इन लिमिट कर लीजिए। हम्म, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। अब बात कर रहे हैं अगर इस बुक की, तो इस बुक में काव्यखंड गद्यखंड दो हैं। काव्यखंड के सारे प्रश्न कर, मतलब मैं सारे चैप्टर करा चुकी हूँ वर्णनात्मक में। अब हम चल रहे हैं गद्यखंड में और आज हम करा रहे हैं गद्यखंड का नौ अध्याय, सॉरी दसवां अध्याय है आपका, एक कहानी यह भी। अभी तक मैं आपको गद्यखंड के तीन अध्याय करा चुकी हूँ। पहला है नेताजी का चश्मा, दूसरा बालगोबिंद भगत और तीसरा लखनवी अंदाज। आज हमारा चौथा अध्याय है इसका, वो है एक कहानी यह भी। गद्यखंड का तो चौथा है लेकिन बुक का दसवां अध्याय है। चलिए ध्यान से देखिए क्या है। Class 10th Hindi course A की बुक है हमारी क्षितिज भाग दो, और इसके गद्य खंड में कर रहे हैं हम दसवां अध्याय एक कहानी यह भी। अब आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो class 10th course बी के होंगे, हिंदी कोर्स बी पढ़ते होंगे, तो आप कहेंगे मैम आप टेंथ वाले ए वालों को तो आप सब करा देते हो, बी को नहीं कराते। आप ध्यान दीजिए, मैंने ए का सिलेबस कराया, फिर बी का सिलेबस कराया, फिर ए के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कराए, फिर बी के कराए। अब मैं ए के most important question जैसे ही करा लूँगी, तुरंत बी के क्वेश्चंस में स्टार्ट करा दूँगी, ठीक है। तो ये मेरे प्रॉमिस है कि आपका मैं दिसंबर तक पूरा कोर्स कंप्लीट करा दूँगी। आपको मतलब जो भी आपकी चीज़ें हैं वो सब कंप्लीट कराऊंगी और फिर उसके बाद हम सैम्पल पेपर शुरू करेंगे, ठीक है। पी वाई क्यूज़ हैं, सैम्पल पेपर हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं अभी हमारे पास करने के लिए, भाई एग्ज़ाम सर पर है, है ना। चलिए, तो अभी आज हम कर रहे हैं कौन सा चैप्टर, एक कहानी यह भी। अगर इस चैप्टर की बात करें तो लेखिका हैं मनु भंडारी। इस अध्याय में उन्होंने अपने माताजी, अपनी पिताजी, इन दोनों के बारे में बताया, साथ ही अपनी अध्यापिका शीला अग्रवाल जी के बारे में बताया, साथ ही उनका जो संघर्ष रहा उन सब चीज़ों को बताया, किस तरीके से उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया, सब कुछ उन्होंने हर एक चीज़ बताई। तो ये जो अध्याय है ये एक संस्मरण विधा में लिखा गया है। ध्यान रखिएगा, बहुत सारी चीज़ें ऐसी आती हैं जैसे कहानी है, आपका जीवनी है, आत्मकथा है, संस्मरण है, ये सारी चीज़ें अलग-अलग होती हैं। अब आप लोगों को इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होगा क्योंकि देखिए आत्मकथा क्या होती है, जैसे मैं, मैं अपनी ही कहानी सिलसिलेवार लिखूं जहाँ से मुझे मेरी चीज़ें याद हैं। जैसे मेरा जन्म तो मुझे याद नहीं होगा, लेकिन भाई डेट और समय जो चीज़ें माँ बाप ने बताई वो याद होंगी। तो वहाँ से लेकर और आज तक जब तक मैं चीज़ों को लिखूंगी तब तक मेरे जीवन में घटित हर एक इम्पॉर्टेंट घटना, अच्छी बुरी सभी को मैं लिख दूँ तो वो मेरी आत्मकथा कहलाएगी। लेकिन मेरे बारे में कोई दूसरा लिखे तो वो कहलाएगी जीवनी, ठीक है। अब मैं अपने बारे में ही, अपने जीवन के बारे में ही थोड़ी-थोड़ी घटनाएं, कभी बचपन की हो गई, कभी यंग एज की हो गई, कभी प्रेजेंट टाइम की हो गई, कभी माता जी के, कभी भाई बहनों के, तो सिलसिलेवार नहीं लेकर इधर उधर से अगर मैं टुकड़े टुकड़े में चीज़ों को लिखती हूँ तो वो कहलाते हैं संस्मरण। या हमारे जीवन की कोई पर्टिकुलर एक ही घटना को हम लिखें तो भी वो संस्मरण की कैटेगरी में ही आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो चैप्टर हमने देखा है ये संस्मरण विधा में है, क्योंकि शीला अग्रवाल जी ने अपने माता जी के बारे में, पिताजी के बारे में, टीचर के बारे में, ये सब के बारे में बताया। साथ ही उनका जो स्वतंत्रता संग्राम रहा, उनका संघर्ष रहा, वो उन्होंने बताया। अपने पिताजी के साथ उनके हुए मतभेदों को बताया, माँ के व्यक्तित्व के बारे में बताया, तो सब कुछ चीज़ों के बारे में बता रहे हैं। इसलिए ये कहाँ आ रहा है, ये संस्मरण विधा में आ रहा है, ठीक है। चलिए, इस अध्याय में करीबन मैंने आपको 24 क्वेश्चन लिए हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा, सभी लघु उत्तरीय हैं। कुछ क्वेश्चंस थोड़े ज़्यादा बड़े होंगे, कुछ थोड़े छोटे होंगे। ये ध्यान रखना है कि जब आप इन आंसर्स को लिखोगे तो आपका विद इन लिमिट होना चाहिए, और मैं आपके लिए इसलिए ज़्यादा लेकर आती हूँ ताकि आप ज़्यादा में समझें, ठीक है, ज़्यादा वर्ड लिमिट में समझें, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। पहला प्रश्न है, लेखिका के अनुसार पड़ोस कल्चर ना होने से क्या दुष्परिणाम हो रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए, आजकल हम लोग जिस, अ, उसमें माहौल में, शहरों में रह रहे हैं, वो पड़ोस कल्चर ख़त्म हो चुका है। हम पड़ोस में कौन रह रहा है, क्या कर रहा है, नहीं जानते। इवन अगर जानते भी हैं तो हमारी इतना आत्मीय स्वभाव उन लोगों के साथ नहीं है, ठीक है। अब एक चीज़ बहुत देखिए, जब हमारे ऊपर मुसीबत पड़ती है, अब हमारे ऊपर पड़ेगी तो सबसे पहले हमारे पड़ोसी ही काम आते हैं, रिश्तेदार बाकी सब तो बाद में काम आएंगे। क्यों? क्योंकि वो हमसे दूर रहते हैं। अब हमारे पास जो रहते हैं वो हमारे पहले काम आने वाले हैं। तो कौन है? पड़ोस कल्चर। अब पड़ोस कल्चर ना होने से, क्योंकि हमारे जब आत्मीय संबंध पड़ोसियों से नहीं होते हैं तो हमें बहुत सारे नुकसानों को भी झेलना पड़ता है। अब ये नुकसान क्या है या दुष्परिणाम क्या हैं, इनको देखिए। लेखिका के अनुसार पड़ोस कल्चर हमें अधिक सुरक्षा, अपनत्व और विस्तार देता है। अब ये कैसे देता है, देखिए, जब हम अपने पड़ोसियों से ज़्यादा आत्मीय होते हैं, जैसे मान लीजिए आपके बगल में कोई भी आंटी अंकल रहते हैं, अंकल तो चले जाते हैं, आंटी के साथ आप लोगों का ज़्यादा मिलना जुलना है, काफ़ी समय आप लोग उनके साथ बिताते हैं, जैसे लेखिका के साथ होता है। लेखिका, उन्होंने बोला ना, घर की चार दीवारी पड़ोस तक जाती थी, तो मतलब पड़ोसियों के यहाँ, उनके यहाँ खाना पीना, उठना बैठना, सोना सब कुछ हो जाया करता था। जैसे आजकल आप लोग बोलते हो ना आंटी अंकल, तो पहले समय में ये आंटी अंकल जैसा शब्द नहीं होता था। मम्मी से मम्मी पापा से बड़े हैं तो ताऊ ताई होते थे, उनसे छोटे हैं तो चाचा चाची होते थे, बहुत एजेड हैं तो दादा दादी हो गए, नाना नानी हो गए। मतलब बगल में वो आंटी अंकल वाला कल्चर नहीं था, आप रिश्तों के साथ ही पड़ोस में चलते थे। अब इसमें इन्होंने बताया कि अधिक सुरक्षा, सुरक्षा क्या होती है? देखिए, आजकल क्या पड़ोसियों से ज़्यादा खर्चा खतरा है। क्यों? क्योंकि भाई पड़ोसियों से इतना अपनापन नहीं है, इतना लगाव नहीं है, तो उनसे ज़्यादा सुरक्षा की हम उम्मीद भी नहीं करते हैं। अपना तो है ही नहीं। हम्म ज़रूरत है भाई तीज त्योहार में गए, हेलो हाय हो गया, मिलना हो गया, बस बहुत है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता। फिर विस्तार देता है। यहाँ पर दूसरी चीज़ उन्होंने क्या दिया कि अगर हमारा पड़ोस कल्चर नहीं होगा तो हमारा जो स्वभाव है वो आत्मकेंद्रित हो जाता है, हम एक्सपेंड नहीं कर पाते, बहुत सारे लोगों से हम मिल नहीं पाते। तो अगर हमारे पास पड़ोस कल्चर रहता है तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। पहले पड़ोस में रहते हुए पूरे मोहल्ले को अपना मानते थे। समझ में आया कि भाई अगर मान लो आज हमारे घर में ऐसा होता था कि मान लो हम लोग कहीं जा रहे हैं तो अपने बच्चों को बगल में छोड़ दिया, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। या हम लोग नहीं है तो घर आ रहे थे तो पड़ोसी बच्चों को ले लेते, खाना पिलाना, खिलाना, सुलाना सब कुछ हो जाता था, ठीक है। इतना विश्वास होता था, सारी चीज़ें होती थी। इवन मान लो आज हमारे घर में दाल चावल बनाए, सब्जी नहीं बनी, कुछ नहीं थी, पड़ोस से आंटी कहाँ से कुछ सब्जी ले आओ जाके, ले, हो गया काम हो गया। इस तरीके से हुआ करता था। तो अब क्या है कि यहाँ पर लोग, हम लोग पड़ोसियों को अपना ही नहीं मानते हैं। अनेक घरों में अधिक अधिकार से जाते थे। पहले क्या होता था, अधिकार था कि नहीं ये भी हमारा घर है। परंतु जब से महानगरीय फ्लैटों के कारण पड़ोस कल्चर समाप्त हुआ है, हम अधिक अकेले, असुरक्षित, संकुचित और अनुदार हो गए हैं। अब हम लोग क्या है, शहरों में देखिए कैसे रहते हैं, फ्लैट्स में रहते हैं, छोटे छोटे फ्लैट्स में रहते हैं। पहले क्या होते थे, बड़े बड़े घर होते थे, आंगन आपस में मिले होते थे, कूद फांद के चले गए, वहाँ मिल लिए, बात हो गई, सब कुछ हो गया। बगल बगल में फ्लैट्स हैं, कौन रह रहा है नहीं पता है, अपनत्व की तो बात ही छोड़ दीजिए, सुरक्षा भी नहीं है, कब कौन रह रहा है जब वही हमको नहीं पता है, तो पड़ोसियों से खतरा भी उतना ही रहता है। अनुदार हो गए, अनुदार का मतलब क्या, उदार मतलब क्या होता है कि हम दूसरों की हेल्प करते थे। अब क्या है, अरे ठीक है, वो उनका अपना पर्सनल मामला है, हमको इतना घुसने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से हम लोगों के कांटेक्ट में नहीं आते हैं, स्वार्थी होते जा रहे हैं, आत्मकेंद्रित होते जा रहे हैं। ये बहुत सारी चीज़ें हमारे अंदर पनप रही हैं। दूसरा प्रश्न है, लेखिका किन साहित्यकारों के साहित्य को पढ़कर उनसे प्रभावित हुई? अब लेखिका ने पाठ में कई साहित्यकारों के नाम दिए। देखिए, वो साहित्य तो पढ़ती बहुत पहले से थी, लेकिन जब से उनकी लेखिका हिंदी अध्यापिका शीला अग्रवाल के वो कांटेक्ट में आई तो अध्यापिका ने उन्हें अच्छा साहित्य पढ़ने की तरफ अग्रसर किया। अच्छे साहित्य में उन्होंने बहुत सारे जो है लेखकों से उनका परिचय कराया, उनकी पुस्तकों को उन्होंने पढ़ा। अब ये चीज़ उन्होंने चैप्टर में दी हुई है, देखिए कौन कौन है। लेखिका के कॉलेज में हिंदी प्राध्यापिका शीला अग्रवाल से जब उनका परिचय हुआ तो उनके संपर्क में आई तो उन्होंने लेखिका को प्रेमचंद, जैनेन्द्र, अज्ञेय, भगवती चरण वर्मा, यशपाल आदि साहित्यकारों की प्रमुख रचनाएं पढ़ने को दी। अब कहते हैं ना कि पढ़ते तो हम सभी हैं, लेकिन एक अच्छा साहित्य पढ़ना जिससे हम कुछ सीख सकें, वो बात इन्हें शीला अग्रवाल जी ने बताई और इन साहित्यकारों से उनका परिचय कराया, इनके साहित्य को दिया उन्हें शीला अग्रवाल ने मनु भंडारी को, और उन्होंने पढ़ा। लेखिका उन सब का साहित्य पढ़कर उनसे प्रभावित हुए बिना ना रह सकी, किंतु लेखिका जैनेन्द्र की लेखन शैली से विशेष रूप से प्रभावित हुई। <coughs> जैनेन्द्र की लेखन शैली उन्हें ज़्यादा आकर्षित करी, क्योंकि ये भी आगे चल के भाई इन्होंने भी जब साहित्य में इंटरेस्ट लिया तो आगे चल के इनको भी लेखन करना था, तो कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों से प्रभावित होकर, आकर्षित होकर वो इन सार क्या कहते हैं, देखना चाहती थी ना। देखो कहते होते ना कि जैसे हम कोई काम करना चाहते हैं तो कुछ लोगों के काम को हम देखते हैं सपोज, ठीक है। अब सिंपल सा घर में देखो, अब घर में अगर आप ये देखते हो कि खाना आपको बनाना सीखना है, मान लीजिए भाई धीरे धीरे आप लोग बड़े हो रहे हो, अभी आप लोग मैगी बना लेते हो, चाय बना लेते हो, अब धीरे धीरे आगे और बहुत सारी चीज़ें बनाना सीखोगे तो सबसे पहले आप क्या करोगे, सीधे किचन में घुस के बनाने तो नहीं लग जाओगे, पहले आप मम्मा को देखोगे कि मम्मा कैसे बना रही है, अगर आपके बड़े भाई बहन हैं तो आप उनको देखोगे किस तरीके से बना रहे हैं, तब आप किचन में चलोगे, है ना। तो यानी कि क्या है, आपसे पहले जो लोग इस क्षेत्र में हैं उनको देखना आपके लिए ज़रूरी हो जाता है। इसीलिए शीला अग्रवाल जी ने बहुत सारे साहित्यकारों को पढ़ा और एक से वो प्रभावित हुई, वो थी जैनेन्द्र जी। उनके छोटे-छोटे वाक्यों में युक्त भाषा शैली लेखिका को बहुत पसंद आई थी। उनका सुनीता उपन्यास भी उन्हें बहुत अच्छा लगा। किनका? जैनेन्द्र जी का सुनीता उपन्यास लेखिका को काफ़ी पसंद आया। अज्ञेय का शेखर एक जीवनी और नदी का द्वीप उपन्यासों को पढ़कर लेखिका उनके मनोवैज्ञानिक शैली पर मुग्ध हुई। अब ये इनकी दो चीज़ें थी, ये शेखर एक जीवनी इन्होंने लिखी और दूसरा नदी के द्वीप, ये दो उपन्यासों ने काफ़ी प्रभाव मनु के ऊपर छोड़ा। जब लेखिका स्वयं साहित्यकार बनी तो इन सब की शैलियों का प्रभाव उनके कथ्यात्मक रचनाओं में किसी न किसी रूप में देखा जा सकता है। अब हमने जो चीज़ें पढ़ी हैं, देखी हैं, अब उनका प्रभाव जब हम करते हैं तो उनमें छाप अपने आप ऑटोमेटिकली मिलती है, मिलती है ना। तो लेखिका ने जब इन सभी को पढ़ा तो इनसे जो प्रभावित हुई तो उनके लेखन शैली में ये इन सारे लेखकों का प्रभाव कहीं ना कहीं देखने को मिला। जैनेन्द्र की भाषा शैली थी, अज्ञेय का जो वाक्यबंध था, वो सारी चीज़ें लेखिका के लेखन शैली में आई। हम्म? प्रश्न संख्या तीन है, परंपराओं को लेकर लेखिका ने क्या कहा है? बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं परंपराएँ, जिन्हें तो हम निर्वाह करें तो बहुत अच्छा, लेकिन कभी-कभी समय के साथ ये क्या कहते हैं रूढ़ियाँ बन जाती जिनकी आवश्यकताएं नहीं।
परंपराएं क्या होती हैं? बेसिकली किसी समय में बनाए गए कुछ नियम होते हैं, उन नियमों को हम पीढ़ी दर पीढ़ी फॉलो करते रहते हैं। लेकिन चूंकि पीढ़ी दर पीढ़ी समय परिवर्तन हो रहा है तो इन परंपराओं में भी कुछ बदलाव की रिक्वायरमेंट रहती है। अब इसी को लेकर लेखिका ने क्या कहा है, देखिए। परंपराओं के विषय में लेखिका ने कहा, हमारी परंपराएं हमारा आसन नहीं, यानी कि भूतकाल बन के हमारा पीछा नहीं छोड़ती। अब इन्होंने ऐसा क्यों बोला कि भूतकाल बनकर पीछा नहीं छोड़ती? इनके बात में, इस वाक्य में सीधे सीधे एक चीज़ ये समझ में आ रही है कि परंपराएं, जैसे कोई भी नियम, हमने आपको हमेशा बताया है, परंपरा क्या होती है, एक नियम होती है। उस समय सोसाइटी के लिए एक नियम बना दिया गया, सिंपल सी एक चीज़। अब समय बदला तो अब वो नियम भी बदलेंगे कि नहीं बदलेंगे? अब जैसे इसको ऐसे आप समझिए कि जब छोटा बच्चा होता है तो उसे घर के दरवाजे के बाहर जाने की परमिशन नहीं होती, क्योंकि उसे कुछ समझ नहीं है कि उसे कहाँ जाना है, क्या करना है, उसे इस चीज़ की समझ नहीं, तो उसका दायरा कहाँ है, वो घर की उस चौखट के अंदर ही अंदर है, ठीक है। अब जब वो थोड़ा सा बड़ा होता है तो मम्मी पापा के साथ उस चौखट को नांगता है और आगे बढ़ता है, सोसाइटी में जाना, आस पड़ोस में जाना, खेलना, वो चीज़। अब उसका दायरा बढ़ा, ठीक है। उसके लिए पहले नियम क्या था, घर की चौखट। फिर उसके बाद जब वो बढ़ा तो उस नियम में परिवर्तन हुआ, हुआ कि नहीं हुआ, वो उस चौखट के बाहर आया, आगे काम किया उसने। फिर जब वो बड़ा हुआ तो उसका दायरा कहाँ बढ़ा, वो स्कूल तक गया, ठीक है। फिर वो बड़ा हुआ तो इतना समझदार हो गया कि उसे कहाँ जाना है, क्या करना है, तो वो जब वो अपने घर के बाहर दोस्तों से मिलने जाने लगा तो बिना माँ बाप के जाने लगा, ठीक है। तो इस तरीके से जब वो कॉलेज जाने लगा तो वो अपने आप बाइक या स्कूटर लेके जाने लगा, ठीक है, हम्म, और बड़ा हुआ कार लेके जाने लगा। तो क्या हुआ, कुछ नियम थे जो समय के साथ, उम्र के साथ बदलते रहे, लेकिन जब परंपराएं वही की वही रहें, उनमें बदलाव ना हो, तो वो क्या होती हैं, एक भूतकाल बनकर हमारा पीछा करती रहती है। जैसे लेखिका ने कहा, ये हमारे जीवन के साथ साथ चली आती हैं, उनकी अभिव्यक्ति भी भिन्न रूपों में होती है। समय के बदलने पर परंपराओं के प्रति विद्रोह की भावना भी व्यक्त होती है। भाई जब नियम बने तब परिस्थितियां अलग थी, आज स्थितियां अलग हैं, तो समय के साथ उन नियमों में, उन परंपराओं में बदलाव की आवश्यकता होती है, ठीक है। नहीं होती है, अगर बदलाव नहीं किया जाता है तो फिर उनको, जिनके ऊपर उन परंपराओं को लादा जाता है वो विद्रोह कर देते हैं, जैसे लेखिका ने भी किया था। परंपराएं समय के अनुकूल घटती या जुड़ती रहती हैं। हमने कहा ना, नियम फ्लेक्सिबल होने चाहिए समय के अनुसार। लेखिका अच्छी परंपराओं का पालन करने के पक्ष में है और जीवन के विकास में बाधा आने वाली परंपराओं को छोड़ देने में ही लाभ देखती है। तो सिंपल उन्होंने ये कहा है कि ये जो परंपराएं होती हैं इनमें समय के साथ बदलाव होना चाहिए। जो परंपराएं हमारे विकास के लिए, हमारी उन्नति के लिए हैं, उन्हें हमें फॉलो करना चाहिए। लेकिन जो हमारी उन्नति में बाधा दे रही हैं, हमारे विकास में बाधा दे रही हैं, उन परंपराओं को छोड़ देना या उनमें बदलाव कर देना ही सही रहता है।
प्रश्न संख्या चार है, लेखिका के पिताजी लेखिका को अपने साथ क्यों रखना चाहते थे? अब देखिए क्या होता था घर, अब चूंकि लेखिका के पिताजी तो खुद साहित्यकार थे, लिखते थे, उन्होंने डिक्शनरी मतलब शब्दकोश बनाया, सब कुछ किया, तो उनके मित्र लोग आया करते थे और जो है वहाँ पर बैठकर गोष्ठियाँ हुआ करती थी। तो उनके पिताजी ये कहते थे कि वो मनु उनके साथ आए, बैठे और इन गोष्ठियों को बैठकर सुने कि आखिर क्या हो रहा है। अब इसके पीछे का रीज़न ये था, वो ये सिर्फ चाहते थे कि मनु को पता होना चाहिए कि देश में क्या हो रहा है, क्योंकि उस समय स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था, तो बहुत ज़्यादा गतिविधियां हमारे देश में चल रही थी, जगह-जगह चल रही थी। तो इसीलिए जब वो गोष्ठियां होती थी, सभाएं घर पर होती थी, तो उनके पिताजी चाहते थे कि मनु उनके साथ में रहे। सुशीला की शादी और दोनों भाइयों के आगे पढ़ने के लिए बाहर जाने के बाद लेखिका घर में अकेली रह गई। ठीक है, अब चूंकि क्या होता है, जब बहुत सारे बच्चे होते हैं तो सब पे दिमाग डाइवर्ट रहता है, लेकिन अब सिर्फ अकेले मनु बची थी, तो अब सबका ध्यान उन्हीं की तरफ ही जाना था। उनके अकेले रह जाने पर उनके पिताजी का ध्यान उन पर गया, क्योंकि देखिए अब उसमें बताया गया ना कि सुशीला ज़्यादा सुंदर थी और ये थोड़ा सा दुबली पतली सी और सांवली सी थी, तो पिताजी हमेशा सुशीला और इनमें कंपेयर करते रहते थे। हम्म, लेकिन जब सुशीला की शादी हो गई तब इनका ध्यान आया कि हाँ, मेरी एक ये बेटी भी है जिसके व्यक्तित्व को लेकर मुझे बहुत काम करना है। वे उन्हें घर के कार्यों में नहीं लगाना चाहते थे, मतलब वो क्या कहते थे, भटियार खाना बोलते थे किचन को। ठीक है, क्यों? क्योंकि वहां पे जाके एक लड़की की जितनी प्रतिभा है वो एक चूल्हे में खाक हो जाती है, इसलिए घर के कामों में लगाना उन्हें पसंद नहीं था। वे औरतों की अपनी क्षमता और प्रतिभा को नष्ट करने के विरुद्ध में थे। इसीलिए लेखिका के पिताजी उन्हें घर में होने वाली राजनीतिक सभाओं में अपने साथ रखते, जिससे उन्हें देश की स्थिति का वास्तविक ज्ञान हो कि आखिर देश में क्या चल रहा है, कहाँ पर क्या गतिविधियां हो रही हैं, इस चीज़ का ज्ञान उन्हें होना चाहिए। उस समय लेखिका की उम्र कुछ समझने लायक नहीं थी, फिर भी उन्हें शहीदों की कुर्बानियां और विचारों को सुनना अच्छा लगता था। अब देखिए क्या है, वैसे तो उन्होंने आगे चल के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया, लेकिन जिस समय उनके पिताजी चाहते थे कि ये राजनीतिक गोष्ठियों में पार्टिसिपेट करें, बैठे वहां पर, मतलब पार्टिसिपेट नहीं करें, मतलब कि वो उन गोष्ठियों में बैठकर देखें कि क्या-क्या हो रहा है, तो उस समय इनकी उम्र इतनी नहीं थी, भाई क्या हो रहा है ये शायद उनकी समझ में नहीं आता था। लेकिन जब वो कुर्बानियों की बातें सुनते थे, भाई इस स्वतंत्रता सेनानी ने इतनी कुर्बानी दी, उन्होंने इतनी दी, उन्होंने इतना किया, तो कहीं ना कहीं उनके अंदर जो है एक अच्छापन लगता था कि हम अपने देश के लिए कुछ कर रहे हैं। हुँ?
प्रश्न संख्या पांच है, क्या लेखिका के पिताजी को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं था कि उनके द्वारा सोचे गए दोनों रास्ते टकराव के हैं? यहाँ किन रास्तों की बात कही गई है? क्या लेखिका के पिताजी को सचमुच इसका एहसास नहीं रहा होगा? अब यहाँ पर देखिए, लेखिका के पिताजी को बिल्कुल एहसास नहीं था कि उनके द्वारा सोचे गए जो दो रास्ते हैं उनमें टकराव है। सबसे पहले आपको वो दो रास्ते बताने हैं, फिर उन्हें आपको बताना है कि क्या सच्ची उनको आभास नहीं था। देखिए क्या है, लेखिका के पिताजी लेखिका को विशिष्ट बनाने की प्रबल लालसा रखते थे और साथ ही उसे सामान्य घरेलू लड़की के रूप में रखते हुए अपनी सामाजिक छवि को भी बनाए रखने के प्रति सजग थे। इस प्रकार ये दोनों ही रास्ते एक दूसरे के विपरीत थे। अब भी वो क्या चाहते थे, देखिए पहली चीज़ ये इन्होंने बोला कि वो ये चाहते थे जो चीज़ उन्हें नहीं मिली, उनके पिताजी को मान सम्मान और क्या कहते हैं एक समाज में इज्जत जिसे हम बोलते हैं, दूसरी चीज़ पैसा, ये सारी चीज़ें जो उन्हें नहीं मिली, जो पहले जब वो इंदौर में रहा करते थे तो ये सारी चीज़ें उनके पास थी, लेकिन जब आर्थिक हानि हुई और यहाँ पर आए तो उसके बाद कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें उनसे छिन गई। तो अब वो ये चाहते थे कि ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मनु अचीव करे, ठीक है, मान सम्मान प्रतिष्ठा ये सारी चीज़ें वो चाहते थे कि मनु अचीव करे। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने मनु के लिए घर की चार दीवारी को ही दायरा बना दिया था कि एक लड़की होते हुए उन्हें घर के अंदर ही रहना है, घर के काम भले घर के वो नहीं चाहते थे कि वो घर के काम करें, लेकिन विशिष्ट बनना है लेकिन घर के अंदर बनना है। तो ये दोनों चीज़ें विपरीत है ना। लेकिन जब तक हम बाहर नहीं निकलेंगे, हम अपनी प्रतिभा को नहीं दिखाएंगे, बहुत सारी एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, हाउ इज इट पॉसिबल कि हम समाज में एक मान, जब समाज हमें आइडेंटिफाई ही नहीं करेगा, हम जब घर के अंदर ही रहेंगे, समाज हमें आइडेंटिफाई ही नहीं करेगा, तो हम कैसे समाज में अपने लिए मान सम्मान और प्रतिष्ठा बना पाएंगे? तो जाहिर सी बात है कि ये दोनों ही रास्ते अपने आप में विपरीत थे, थे कि नहीं? घर में रहो लेकिन मान सम्मान रहो। इस प्रकार ये दोनों ही रास्ते एक दूसरे के विपरीत थे। घर की चार दीवारी में सीमित लड़की का विशिष्ट छवि वाला बनना असंभव था, ठीक है, कि उसकी अपनी एक अलग पर्सनालिटी बने, समाज उसे आइडेंटिफाई करे, तो ये एक बहुत ही मुश्किल टास्क था। लेखिका के पिताजी को इस बात का एहसास जरूर रहा होगा क्योंकि वे बुद्धिमान और विचारशील व्यक्ति थे। बात सही है कि जब वो एक शब्दकोश का निर्माण कर सकते हैं, इतने प्रतिभावान व्यक्ति हैं, ये साहित्य की ज्ञान रखते हैं, तो उन्हें इस चीज़ का एहसास होगा कि ये दोनों चीज़ें विपरीत हैं। लेकिन अब कहते हैं ना कि भाई जानते हुए भी ऐसी कंडीशन रखने का मेन कारण ये होता है कि उस समय समाज की चीज़ों से कहीं ना कहीं वो बंधे थे, इसलिए उन्होंने सोचा होगा। क्योंकि भाई देखिए, स्वतंत्रता के समय की हम बात करें तो लड़कियों को इतनी आज़ादी नहीं थी कि वो घर से बाहर निकलें और ये सारे काम करें, तो वो एक पुरानी परंपरा उनके ऊपर हावी थी, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी दिल की इच्छा थी एक विशिष्ट छवि। तो ये दोनों चीज़ें उन्होंने मनु पे ला दी, लेकिन जो दोनों ही विपरीत थी। ठीक है, प्रश्न संख्या छह है, लेखिका के पिता किस तरह के अंतर विरोधों के बीच जीते थे? अब बताइए, ये अंतर्विरोध, देखिए पहली चीज तो एक चीज ये समझिए कि उनकी जो कंडीशन थी वो बहुत ही टिपिकल थी। पहला भाई आपके पास पैसा भी बहुत था, आपके पास मान सम्मान भी था, सब कुछ था, लेकिन आर्थिक घाटे ने उनकी सिचुएशन को पूरी तरीके से पलट के रख दिया। कहते हैं ना, दो पहलू होते हैं, दो लुक होते हैं, वो पहलू पूरी तरीके से बदल कर रख दिया था। इसी के कारण उनके अंदर जो अंतर्विरोध चल रहा था वो उस अंतर्विरोध से खुद तो लड़ ही रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं ये मनु के ऊपर भी हावी हो रहा था। अब क्योंकि पिताजी उसको चाह रहे थे, पिताजी चाह रहे थे तुम विशिष्टता भी पाओ लेकिन घर की चार दीवारी के अंदर रह कर पाओ, तो ये उनका आ, खुद के अंदर भी एक लड़ाई चल रही थी जिसे हम अंतर्विरोध कहेंगे, और उसे वो मनु के ऊपर लाद रहे थे। हम्म लेखिका के पिता अत्यंत महत्वाकांक्षी व्यक्ति थे। वे समाज में विशिष्ट बना रहना चाहते थे और अपनी बेटी को भी वैसा ही बनाना चाहते थे। जैसे मैंने बोला, जो चीज़ वो खुद अचीव नहीं कर पाए वो मनु को अचीव करते हुए देखना चाहते थे, उसे बनाना चाहते थे, लेकिन पूरा परंपराओं में रहकर। हम्म दूसरी ओर ये वह भी चाहते थे कि उनकी बेटी घर की चार दीवारी के बाहर निकलकर सड़कों सड़कों पर ना तो नारे लगाए और ना ही भाषणबाजी करे। ये भी थी, क्योंकि याद है ना कि जब वो नारेबाजी कर रही थी तो उनके एक मित्र ने देख लिया था, आकर घर में बोला तो घर में वो आग बबूला हो गए थे, है ना, जिससे उनकी सामाजिक छवि साफ सुथरी बनी रहे। अब चूंकि अगर मनु बाहर निकलती है, नारेबाजी करती है, तो समाज में कहीं ना कहीं उनकी छवि धूमिल, अरे उनकी उनकी लड़की जो ना सड़क पर नारेबाजी कर रही थी, धरना लगा रही थी, हड़ताल कर रही थी, इस तरीके से हुआ, तो इससे उनकी छवि धूमिल होगी। लेकिन एक विशिष्टता चाहते थे, ये भी था। जब लेखिका के विचार में इस तरह के कार्यकलाप तो उसे विशिष्ट ही बनाते थे, इस प्रकार उनके पिता अंतर्विरोधों के बीच जी रहे थे। तो ये अंतर्विरोध, अंतर्विरोध का मतलब है अंदर चलने वाला विरोध, कि मतलब आप मान सम्मान विशिष्टता चाहते हो लेकिन एक परंपरा के दायरे में रहकर, तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उस समय जो देश का माहौल था उसके चलते जो है इस तरह के चीज़ों को करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हो रही थी।
प्रश्न संख्या सात है, पीछे मुड़कर देखने से यहाँ क्या तात्पर्य है? पीछे मुड़कर देखना यहाँ पर कई तात्पर्य में निकलता है। पहली चीज आप यहाँ पर देखो कि हम अपने पास्ट की तरफ देखते हैं। आज लेखिका जब इस पूरे संस्मरण को लिख रही हैं तो वो पीछे मुड़ के अपने पास्ट को देख रही हैं। अपने पिताजी के व्यक्तित्व से उन्होंने इस पूरी कहानी को शुरू किया, इस संस्मरण को शुरू किया और उन्होंने ये चीज़ देखी कि जो पिताजी के अंदर चीज़ें थी वो कहीं ना कहीं इनके अंदर भी आई। ठीक है, क्योंकि कहते हैं ना, आज अगर हम, आज आप लोग भी अगर आज अपने बारे में सोचने के लिए बैठे तो आपको पीछे मुड़कर देखना पड़ेगा, पीछे बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा ना अपने पास्ट के बारे में, तो वो पास्ट जो है वो आपको बहुत कई चीज़ों से अवगत कराएगा। तो यहाँ पर लेखिका ने उसी के बारे में बात करी है। पीछे मुड़कर देखने से तात्पर्य है पुरानी बातों को याद करना। जैसे मैंने बोला कि भाई हम अगर अपने बारे में आज लिखने बैठेंगे या सोचने बैठेंगे तो हम अपना पास्ट ज़रूर याद करेंगे, क्या-क्या हुआ था, क्योंकि भविष्य तो हमें पता नहीं। ठीक है, हाँ हम प्लानिंग कर सकते हैं लेकिन हमें पता नहीं कि क्या होगा। लेकिन हम अगर पीछे मुड़कर देखेंगे तो मतलब अपनी पुरानी बातों को याद करेंगे। अर्थात लेखिका 50 साल पहले के अपने भाषण और डॉक्टर साहब द्वारा की गई उनकी प्रशंसा के बारे में पुनः सोचती हैं। तो पुराना समय में यानी कि जो उनके पिताजी के मित्र थे डॉक्टर साहब, उन्होंने बड़ी प्रशंसा करी थी मनु की, क्योंकि भाई जहाँ पिताजी बहुत गुस्से में बैठे थे, अपने एक मित्र की उन्होंने शिकायत करी थी कि मनु इस तरीके से सड़कों पर निकलकर जो है नारेबाजी कर रही है, तो उससे गुस्सा थे। तो वहीं डॉक्टर साहब जब आए कहते भाई तुम्हारी लड़की तो बड़ी प्रतिभाशाली है, देश के लिए इतना काम कर रही है। तो पिताजी का गुस्सा जो है वो गर्व में बदल गया था, है ना। तो वो सारी चीज़ें वो याद कर रही थी। प्रश्न संख्या आठ है, लेखिका के जोश में आ जाने का उनके पिता के साथ संबंधों का क्या प्रभाव पड़ा? देखिए क्या हुआ, लेखिका जैसे जैसे बाहर निकली, चीज़ों को समझा जाना और पिताजी की जो मान्यताएं थी चार दीवारी के अंदर रहना, इन सारी चीज़ों को सोच विचार को लेकर इन दोनों के बीच मतभेद बढ़ने लगे थे। पिताजी और मनु के बीच में क्या हुआ था, बहुत ज़्यादा मतभेद बढ़ने लगे थे, चीज़ों को लेकर आर्ग्यूमेंट्स होने लगे थे, सारी चीज़ें, क्योंकि पिताजी ये तो चाहते थे कि मनु सारी चीज़ों को बारे में जाने, लेकिन उसमें पार्टिसिपेट करे ये नहीं चाहिए। कि पार्टिसिपेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, उन्हें घर से बाहर निकलना पड़ेगा, जो वो नहीं चाहते थे। जिसकी वजह से अक्सर ये होता था कि भाई किसी ने उनसे मनु के बारे में कहा, शिकायत करी, जैसे हम लोगों ने चैप्टर में भी कई बार देखा है, उनके मित्र ने शिकायत करी, फिर प्रिंसिपल ऑफिस से जो लेटर आया, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं उनके घर अंदर क्रोध लाता था। लेकिन कहीं ना कहीं मनु की परफॉर्मेंस को देखकर लोग जब उसकी प्रशंसा करते थे तो पिताजी गर्व से भर भर भी जाते थे।
तो मनु का एकदम खुले विचारों का आना, जोश में आ जाने का मतलब क्या है कि स्वतंत्रता के लिए जब उन्होंने पार्टिसिपेट करना शुरू किया जोश खरोश के साथ, तो पिताजी की मान्यताओं को कहीं ना कहीं वहाँ तोड़ना पड़ा। जो उनके नियम उनके घर के लिए थे उसको मनु को तोड़ना पड़ा, जिसकी वजह से इन दोनों के बीच मतभेद बढ़ जाते थे। जब लेखिका आज़ादी के संघर्ष के लिए जोश से भर उठी, तब उसने पिताजी द्वारा स्थापित सारी वर्जनाओं को तोड़ दिया। वर्जनाओं मतलब सारे नियमों को तोड़ दिया। जाहिर सी बात है, अब आप ये कहो कि तुम्हें देश के लिए स्वतंत्रता संग्राम लड़ना है, लेकिन घर की चार दीवारी के अंदर रहकर लड़ना है, तुम्हें सड़कों पर नहीं निकलना है, तुम्हें हड़ताल नहीं करनी, नारेबाजी नहीं करनी, कुछ नहीं करना, तो ये पॉसिबल नहीं होता है। हुँ? वह अपने पिताजी से भी टक्कर लेने लगी थी। टक्कर लेने का मतलब उन दोनों में भी कहा सुनी जो मतभेद, जो बातें होती हैं वो होने लगी थी। जिनके जिनके क्रोध से घर में सभी लोग थर-थर कांपते थे, यानी कि पिताजी जिनसे सभी लोग, जिनके गुस्से से सभी लोग डरते थे, मनु ने उनसे मतभेद करना शुरू कर दिया था, उनसे आर्ग्यूमेंट करना शुरू कर दिया था। जब तक उनकी शादी नहीं हुई तब तक यह सिलसिला चलता रहा। इस प्रकार पिताजी के साथ उनका संबंध मतभेद भरा रहा। कहने का मतलब है कि भाई देश की आज़ादी के लिए जब ये लोग मनु लड़ रही थी, तब उन्होंने इसके लिए पिताजी के साथ बहुत सारे आर्गुमेंट्स हुए, बाहर जाना है, मतलब पार्टिसिपेट करना है स्वतंत्रता आंदोलन में, नारे निकल लगाने हैं, हड़तालें करनी है, जुलूस निकालना है, ये सारी चीज़ें होती थी, तो मतभेद तो होता था। लेकिन ये सिलसिला कब तक चलता रहा? जब तक उनकी शादी नहीं हुई, क्योंकि शादी भी इन्होंने अपनी मर्जी से करी, तो उसमें भी पिताजी के साथ मतभेद रहा। पिताजी नहीं चाहते थे कि भाई उस लड़के से शादी हो, लेकिन मनु उसी लड़के से शादी करना चाहती थी, तो वो मतभेद उनकी शादी तक चलता रहा, क्योंकि शादी करके तो भाई मनु चली गई दूसरे घर, तो फिर वो मतभेद कहीं ना कहीं खत्म हो गया। हम्म और ये इस प्रकार पिताजी के साथ उनका संबंध कैसा रहा? मतभेद भरा। मतभेद मत मत मतलब होता है मेरा मत कुछ और है, उनका मत अलग है, अलग अलग डिफरेंस होते थे, जिसकी वजह से आर्ग्यूमेंट्स होते थे। प्रश्न संख्या नौ है, रगों में लहू की जगह, रंगों नहीं है यहाँ पर, रगों है, ठीक है, एक सेकेंड। रगों में लहू की जगह लावा बहने की बात से लेखिका का क्या आश्रय है? उस परिस्थिति में मनुष्य की मनोदशा कैसी हो जाती है? अब यहाँ पर देखिए, सिंपल से दीजिए, रगों में लहू की जगह लावा बहने की बात लेखिका का क्या आश्रय है? अब क्या हुआ, जब स्वतंत्रता आंदोलन की बात हुई, उठी, तो हमारे अंदर एक जोश आ जाता है कुछ भी कर गुजरने का, अपने आप को भी आ, अपने आप की भी आहुति दे देनी पड़े तो भी हम डरते नहीं। तो उस जगह क्या होता है, रगों में खून की जगह लावा बहता है, यानी कि हमारे अंदर जोश हमारी नस नस में कूट कर भर जाता है। कुछ भी कर गुजरने के लिए हम तैयार हो जाते हैं। वो कंडीशन होती है रगों में लहू की जगह लावा बहने से। जैसे यहाँ देखिए क्या है, रगों में लहू की जगह लावा बहने की बात से लेखिका का आशय पूरी तरह से जोश में भर जाना, यानी कि इतना जोश आ जाना कि हम फिर कुछ नहीं सोचते, हमें ये काम कर गुजरना। जब मनुष्य अत्यधिक जोश में भर उठता है तब वह किसी भी प्रकार की रोक टोक को स्वीकार नहीं करता है। अब आप सोचो कि मनु को सुबह किसी जुलूस, अंग्रेजी सरकार के खिलाफ किसी जुलूस में पार्टिसिपेट करने के लिए जाना जुलूस में, और पिताजी बोले नहीं तुमको घर के कदम बाहर नहीं रखना है, और उस जो जुलूस निकालने जा रहा है उसकी अगुवाई मनु को करनी है क्योंकि उसमें उनको भाषण देना है, सब कुछ करना है। अब वो पूरी तरीके से एक्साइटेड हैं, अपना पूरा स्पीच रेडी कर ली है, सब कुछ है कि हमें जाकर आज लोगों को मोटिवेट करना है ताकि वो इस इस संग्राम में बढ़ चढ़ कर भाग लें। अब पिताजी बोलें कि नहीं तुम्हें घर के बाहर नहीं जाना, तो इस कंडीशन में क्या होगा, लेखिका पूरी तरीके से जोश खरोश में है और जाहिर सी बात है कि पिता के साथ उनका झगड़ा होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट है। तो उस कंडीशन में अगर उन्हें कोई रोके टोके कुछ करे कि नहीं तुम्हें नहीं जाना, नहीं करना है, तो ये वो नहीं मानती है। वह जिस काम का बीड़ा उठा लेता है उसे पूरा करके ही दम लेता है, यानी कि अगर उन्हें पार्टिसिपेट करना है उस चीज़ में तो फिर वो जाएंगे, उसे कोई रोक नहीं सकता है। उसके लिए सारी सीमाएं तोड़ देता है और उस समय उसके मन का सारा डर भी समाप्त हो जाता है। जब हमारे अंदर बहुत ज़्यादा जोश होता है कि हम इस काम को कर गुजरें, हम हर हाल में कर लें, तो आप हमें कोई भी रोक लीजिए, हम नहीं रुक सकते, हम हर कंडीशन में उस काम को करके ही दम लेंगे। ये हमारे अंदर एक भावना होती है। प्रश्न संख्या दस है, लेखिका के लिए अपने पिताजी के विचारों के अनुरूप चलना क्यों मुश्किल हो गया था? अब लेखिका के जो पिताजी थे, शुरू शुरू में तो उन्होंने खुद कहा कि भाई तुम आओ यहाँ पर, राजनीतिक गोष्ठियाँ जो हो रही हैं इनमें बैठो, इनको देखो, समझो क्या हो रहा है हमारे देश में। पिताजी ने सबसे पहला इंकरेजमेंट मनु का पिता ने ही किया, ठीक है, ताकि वो आसपास की चीज़ों को देखें, समझें कि देश में क्या हो रहा है। पहले तो उन्होंने बड़ा इंकरेज किया, अब जब उन्हें इंटरेस्ट आया वो इस तरफ बढ़ने लगी, ठीक है, सीधी सी बात है कि जब उस तरफ वो बढ़ने लगी तो पिताजी ने कहा नहीं, तुमको इस घर की चार दीवारी के बाहर नहीं जाना है। पहला नियम एक ये था कि तुम्हें सब कुछ करना है लेकिन घर के अंदर रहकर करना है। हुँ? तो वही चीज़ पिताजी के अनुरूप चलना क्यों मुश्किल हो गया? क्योंकि जब उनके अंदर, जैसे उन्होंने कहा कि भाई तुम जानो कि देश में स्वतंत्रता संग्राम कैसे हो रहा है, कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा है, उन्हें इंटरेस्ट आया। उन्होंने इंटरेस्ट आया कि भाई देश के लिए इतने लोग कुर्बानी दे रहे हैं, इतनी सारी चीज़ें कर रहे हैं और हम घर में बैठे हैं, हमें भी करना चाहिए। फिर कॉलेज में उन्हें सपोर्ट मिला शीला अग्रवाल का, उन्होंने बहुत सारा साहित्य दिया और साथ ही साथ देश की स्वतंत्रता संग्राम में भी उनको गाइड किया। तो इस तरीके से वो आगे बढ़ने लगी। लेकिन पिताजी के विचार एक घड़ी पर आकर, एक सीमा पर आकर रुक जा रहे थे। फिर उसके हिसाब से मनु के लिए चलना बहुत मुश्किल हो रहा था। तो जाहिर सी बात है टकराव पैदा होगा। अब पिताजी चाहते कुछ और हैं, मनु जो चाह, अब पिताजी जो चाह रहे हैं अगर वही करना है तो उनकी ही बनाए कुछ नियमों को तोड़ना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। तो इसलिए वो पिताजी के विचारों के अनुरूप नहीं चल पा रही थी और फिर उनमें मतभेद होने लगा था। लेखिका स्वतंत्र विचारों वाली लड़की थी, यानी कि जो हमें करना है वो चीज़ें हम करके रहेंगे। उनके पिताजी उनकी आज़ादी घर की चार दीवारी तक सीमित कर देना चाहते थे, यानी कि तुम्हें जो कुछ करना है इन घर की चार दीवारी के अंदर ही करो, तुम्हें इसके बाहर जाकर नहीं करना है। किंतु वो अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करना चाहती थी। अब उनको बाउंड किया कि नहीं तुमको यहीं तक करना है, उनको नहीं भाई मेरे को तो काम करना है तो मुझे घर के बाहर निकलना पड़ेगा, मैं अपने हिसाब से काम करूंगी। यह आज़ादी के संघर्ष में सड़कों पर नारे लगाती और हड़तालें करवाती थी। भाई नारे लगाना है, हड़तालें करवाना है, जुलूस निकालना है, बहुत सारी चीज़ें होती थी। वह पूरी तरह स्वतंत्र रहना चाहती थी। क्या करती थी वो? पूरी तरह, मतलब उनके ऊपर कोई बाउंडेशन हो ये वो नहीं चाहती थी। इसी कारण उनके लिए पिताजी के विचारों के अनुरूप चलना मुश्किल हो रहा था, क्योंकि वो जो करना चाहती थी उसके लिए उन्हें घर से बाहर निकलना पड़ता, बहुत सारी एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना पड़ता, लेकिन पिताजी के नियम उन्हें ये सारी चीज़ें करने से रोक रहे थे, इसीलिए उन्हें उन सब को तोड़ना पड़ा। उनके जो नियम थे उन सारी चीज़ों को तोड़कर उन्हें आगे बढ़ना पड़ा। प्रश्न संख्या ग्यारह है, पिताजी के लिए लेखिक पिताजी ने लेखिका के लिए आज़ादी की क्या सीमा निर्धारित की थी? कि तुम्हें हर एक चीज करने की आज़ादी है, सब कुछ करने की आज़ादी है, लेकिन घर की दीवारों के अंदर, घर के अंदर, घर के बाहर नहीं। उन्होंने लेखिका की आज़ादी की जो सीमा निर्धारित करी थी वो थी घर की चार दीवारियां। हम्म पिताजी चाहते थे लेखिका उनकी उपस्थिति में ही घर आए हुए लोगों के बीच बैठकर देश की परिस्थितियों के बारे में जाने, समझें और उन लोगों से चर्चा बहस करें। ठीक है, घर में बहुत सारे अब उनके जाने वाले आते थे जो राजनीतिक रूप से सक्रिय थे, तो वो आते थे तो बहुत सारी बहसें होती थी, बहुत सारी बातें होती थी, आर्गुमेंट्स होते थे। तो वो चाहते थे कि मनु इन सारी गोष्ठियों में भाग ले, उनमें चर्चा विमर्श करे, जो आर्गुमेंट्स हो रहे हैं उनमें पार्ट करें। परंतु वे इस तरह की आज़ादी लेखिका को घर की चारदीवारी से बाहर नहीं देना चाहते थे। यानी कि तुम्हें ये सारी चीज़ें घर के अंदर रहकर करने की आज़ादी है, लेकिन तुम ये सब घर के बाहर जाकर नहीं करो, क्योंकि तुम्हें घर के अंदर रहना है। उन्हें यह स्वीकार नहीं था और वह स्वतंत्रता आंदोलन के लिए सड़कों पर उतरे। ये पिताजी को बिल्कुल पसंद नहीं था कि तुमको स्वतंत्रता आंदोलन भाग रहना है, घर के अंदर रहो, चर्चाओं में भाग लो, अपने मत रखो, लेकिन भाग लेने के लिए तुम सड़कों पर उतरो, तुम जुलूस निकालो, नारे करो, लगाओ, हड़तालें करो, ये सारी चीजें उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं थी। तो यहाँ पर उन्होंने सीमा क्या निर्धारित करी थी? घर की चार दीवारी। उस समय लेखिका की उम्र किन कार्यों को सीखने की थी? अब चलिए देखते हैं। अब लेखिका जब बड़ी हुई, जब मतलब कहने का मतलब है कि जब उनकी बहन सुशीला की शादी हो गई, दोनों भाई बाहर चले गए, तो वो समय जो था, उस समय उनकी जो उम्र थी वो किन कार्यों को सीखने की थी? देखिए, उस समय लेखिका की उम्र स्कूली शिक्षा के साथ साथ उत्तम गृहिणी बनने के तौर तरीके और भोजन बनाने के काम सीखने की थी। अर्थात वह उम्र विवाह के लिए आवश्यक गुणों को प्राप्त करने की थी। अब क्या हुआ कि कहते ना कि घर में जब तक बड़ी बहन थी सुशीला, तब तक उसको पारंगत किया जा रहा था। जो भाई थे उन्हें पारंगत किया जा रहा था क्योंकि उन्हें घर के बाहर जाकर पढ़ना था। जब ये दोनों लोग चले गए, अब उसके बाद बारी आई मनु की, क्योंकि मनु छोटी थी। तो अब ये हुआ कि भाई अब मनु को पारंगत करना है क्योंकि आगे मान आने वाले गृहस्थ जीवन के लिए उन्हें सारी चीज़ों को सिखाना है। हाँ, अब उन चीज़ों को सिखाने के लिए बेस्ट उम्र थी उनकी, तो भाई घर के कामकाज सीखिए, खाना बनाना सीखिए, घर को अरेंज करना सीखिए, सारी चीज़ों को सही तरीके से करना, ये सारी चीज़ें सीखने की उनकी उम्र थी। तो अब बड़ी बहन सुशीला की शादी और दोनों भाइयों के पढ़ने के लिए बाहर चले जाने के बाद उनके माता और पिता ने इस तरफ ध्यान देना शुरू किया। लेकिन पिताजी उन्हें किसी भी हाल में रसोई घर में बैठकर काम करने के तुक में नहीं चाहते थे और ना ही चाहते थे कि वो अपना जीवन इस घर की, घर के कामकाज में बर्बाद करें। वो चाहते थे कि एक विशिष्ट छवि बनाकर वो उभरे।
लेखिका को पहली बार अपने वजूद का एहसास कब हुआ? मैं भी कुछ हूँ, ये ध्यान रखिए। जब हमारे ऊपर, हमारे आसपास बहुत सारे लोग होते हैं, ख़ास तौर से अगर आप देखेंगे आपके घर में ही अगर आप दो तीन भाई बहन हो तो अक्सर क्या होता है, जो आपसे बड़े हैं वो आपको ओवर पावर करते हैं। हमेशा ध्यान रखना, वो ओवर पावर, अब ओवर पावर वो जान के नहीं करते, उनकी उम्र, उनका एक्सपीरियंस उन्हें ओवर पावर कर देता है, ठीक है। अब कैसे, मान लीजिए कि अगर स्कूल जाने की बात हो, बाहर कामकाज की बात हो या घर में किसी चीज़ की जानकारी हो, तो एक्सपीरियंस बहुत बड़ी चीज़ें मायने रखता है। अब आपसे जो ज़्यादा बड़ा है उसे इन सारी चीज़ों के बारे में ऑब्वियस सी बात है कि ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा, तो वो आपको ओवर पावर करेगा ही करेगा। वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है कि वो कौन सा समय था कि जब उन्हें अपने वजूद का एहसास हुआ, यानी कि उन्हें ओवर पावर करने वाला कोई नहीं था तब। अब ये क्या था, लेखिका को पहली बार अपने वजूद का एहसास तब हुआ जब उनकी बहन सुशीला शादी करके कोलकाता चली गई और दोनों बड़े भाई भी आगे पढ़ाई करने के लिए बाहर चले गए। उस समय सिर्फ वह और उनके माता-पिता घर में थे, यानी कि वो समय ऐसा था कि जब उनके ऊपर जो कहते हैं ना, जो उनसे बड़े थे, उनके आसपास वो जो सब थे वो सब चले गए। अब उन्हें ये लगा कि नहीं, मेरी भी अपनी पर्सनालिटी है। अब जैसे मान लीजिए घर में अगर बड़ी बहन है आपके, तो आप बहुत सारी चीज़ों को हेल्प के लिए अपनी बहन को बोलते हो कि कर दो, ठीक है दीदी ये कर दो, दीदी वो कर दो, आप ऐसे करते हो। बड़ा भाई है तो भी वो आपके बहुत सारे कामों में आपकी हेल्प कर देता है, बहुत सारी। लेकिन अब आप मान लीजिए आप, अब वो लोग नहीं हैं, आप घर में अकेले हो, तो जो काम आप अभी, अभी तक अपनी बहन या भाई से कराते आए वो सारी चीज़ें आपको खुद करनी पड़ेंगी। तब आपको एहसास होगा नहीं, मुझे भी ये सारी चीज़ें करनी है, मेरी भी अपना कोई वजूद है, अगर मैं अकेले पड़ जाऊंगा तो मैं किस तरीके से करूंगा। तो ये वही कंडीशन थी कि मनु को वो अपना वजूद, अपने, अपने होने का एहसास कब होना शुरू हुआ, जब उनकी बहन और भाई उनके आसपास से हट गए, जो उनके हर काम में उनकी मदद कर दिया करते थे या माँ-बाप की ज़्यादा अटेंशन उनको मिल जाया करती थी। आज माँ-बाप की सारी अटेंशन आपके पास थी, अपना काम करने का जिम्मेदारी आपके पास में थी, इवन घर की बहुत सारी चीज़ों की जिम्मेदारी आपके ऊपर थी। तो वही एक समय था कि मनु को अपने वजूद का एहसास हुआ। प्रश्न संख्या चौदह है, लेखिका को रसोई से दूर रखने के पीछे पिताजी का क्या उद्देश्य था?
पिताजी जो है वो बहुत ही कहते हैं ना खुले विचारों के व्यक्ति भी थे। उस समय जब लड़कियों को ज़्यादातर अपने वैवाहिक जीवन के लिए ट्रेंड करने की कोशिश करी जाती थी कि भाई किचन में जाओ, खाना बनाना सीखो, घर को अरेंज करना सीखो, सारी चीज़ों की रिस्पॉन्सिबिलिटी सीखो, उस समय पिताजी का मत था कि लड़कियों को अपनी प्रतिभा को रसोई के अंदर बर्बाद नहीं करना चाहिए। वो रसोई को भटियार खाना कहते थे। ऐसा क्यों कहते थे? क्योंकि देखिए क्या होता है कि जब हमारे अंदर कोई टैलेंट है, कोई प्रतिभा है, कोई चीज़ है, तो उसे हम अलग जगह क्यों वेस्ट करें, ठीक है। मान लीजिए आपको बहुत, आपके अंदर बहुत अच्छा टैलेंट है कि आप खाना बड़ा अच्छा बना लेते हो और आप फ्यूचर में अपना भविष्य भी देख रहे हो कि मैं कोई शेफ बनूंगा, मैं रेस्टोरेंट खोलूंगा, तो आप अगर रसोई के अंदर अपना समय इस वे में गुजारते हो तो वो अपनी जगह सही है। लेकिन अगर आप ये चाहते हो कि आप एक इंजीनियर बनो, डॉक्टर बनो, तो आप पढ़ने की बजाय किचन में अगर अपना टाइम लगाओगे तो वो गलत है, ठीक है। तो पिताजी का मानना यही था। उनका कहने का मतलब था कि लड़की का मत, लड़की का पैदा होने का मतलब ये नहीं होता कि वो रसोई में ही अपना जीवन व्यतीत कर दे, उसको अपने भविष्य के लिए आगे बढ़ना है तो किचन में अपनी प्रतिभा को वेस्ट नहीं करना है, वो बाहर रहे, इसलिए उनको जो है लड़कियों का किचन में जाना बिल्कुल पसंद नहीं था। पिताजी रसोई को भटियार खाना कहते थे। उनका मानना था कि जो लड़की खाना पकाने जैसे घरेलू कार्यों में ही उलझ कर रह जाती है उसकी क्षमता और प्रतिभा समाप्त हो जाती है। यानी कि उसके अंदर जो कैपेसिटी है, जो क्वालिटीज हैं, वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, रसोई के चूल्हे में की आग में जल जाती है, क्योंकि वो अपना ज़्यादातर समय उसी में बिता रही है। पिताजी के अनुसार खाना पकाने जैसा काम तो अनपढ़ और मूर्ख लोगों के लिए ही होता है। यानी कि जो लोग पूरी तरह अनपढ़ होते हैं, मूर्ख होते हैं, वो किचन, ऐसा मानना, जो ये लाइन हम बोलेंगे ये बिल्कुल सही नहीं है कि आप खाना अच्छा बना लेते हो तो आप अनपढ़ हो, मूर्ख हो, ऐसा नहीं था। ये विचार अपनी जगह गलत है। भाई बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो प्रतिभावान हैं, बहुत सारे हैं और खाना भी बहुत अच्छा बना लेते हैं, है कि नहीं? तो ये मूर्ख और अनपढ़ वाली जो एक क्राइटेरिया रसोई में काम करने वालों के लिए दी गई है, ये बिल्कुल गलत है। हम्म, ये मगर ये सोच लेखिका के पिताजी की थी, मेरी सोच नहीं। हम्म प्रश्न संख्या पंद्रह है, लेखिका के परिवार में लड़कियों की शादी कब की जाती थी? आई थिंक 16 साल की उम्र थी, क्योंकि उस समय ये 18 साल वाली शायद एज लिमिट नहीं थी। जब वो 16 साल की हुई और उनकी शादी कर दी जाती थी। लेखिका की लेखिका के परिवार में लड़कियों की शादी तब की जाती थी जब उनकी उम्र 16 वर्ष की हो जाए और वे मैट्रिक पास कर लें, यानी कि आपने class 10 कर ली, आप 16 इयर्स के हो गए, अब ये परफेक्ट टाइम है कि आपकी शादी कर दी जाए। क्योंकि देखिए हमारे देश में ये जो आ, कानून बना वैवाहिक उम्र के लिए, लड़कों के लिए 21 साल, लड़कियों के लिए 18 साल, ये देश की आज़ादी के बाद बना। लेकिन ये बात जो हम कर रहे हैं, मनु की बात कर रहे हैं, ये हमारे देश में जब अंग्रेज़ों का शासन था तब की बात चल रही है। उस समय ये होता था कि लड़कियां परिपक्व हो गई जितना ज़रूरी है उतना, और फिर उसके बाद उनकी शादी कर दी जाती थी। तो मोस्टली ये 16 ईयर की एज हुआ करती थी। माँ के साथ लगाव होने के बावजूद उनके त्याग और उनकी सहिष्णुता को लेखिका ने अपना आदर्श क्यों नहीं बनाया? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और मेरे ख्याल से फ्रिक्वेंटली पिछले पाँच सालों में एटलीस्ट तीन बार तो एग्जाम में ये क्वेश्चन आया ही आया है। ठीक है, तो ज़रा ध्यान से देखिएगा इसको। ठीक है, क्या दिया गया है? लेखिका की माँ, जैसे लेखिका ने बताया है कि उनका घर जो है वो दो मंजिला था। ऊपर वाले घर में उनके पिताजी का वर्चस्व था, वहाँ पर उनकी किताबें, वो उनके स्टूडेंट सब रहा करते थे। और नीचे वाले घर में क्या कहते हैं, लेखिका, उनके दोनों भाई, उनकी बहन सुशीला, माँ, ये सब रहा करते थे। लेखिका की जो माँ थी, उन्होंने अपने लिए कभी लाइफ में कुछ नहीं चाहा कि मुझे ये चाहिए या मुझे ये करना है, ये जैसे शब्द उन्हें उन, उनकी अपनी चाहत क्या है ये उन्होंने कभी बयां नहीं करी। पिताजी अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन, सारा गुस्सा क्रोध के रूप में माँ के ऊपर भड़क कर निकाल दिया करते थे। तो एक तरीके से आप जाति कहेंगे, चाही अनचाही जो चीज़ हो, वो सारा चीज़ें माँ पर निकलती थी और माँ चुपचाप सहती थी। अगर हम बात करें बच्चों की, बच्चों की हर एक पसंद को पूरा करना माँ अपना कर्तव्य मानती थी। माँ को क्या चाहिए या माँ क्या करना चाहती है, ये चीज़ उन्होंने कभी किसी के सामने बयां नहीं करी। तो माँ जो है एक धरती की तरह सहनशील थी, एक परफेक्ट माँ थी, लेकिन उन्होंने अपने लिए कभी कोई स्टैंड लिया ही नहीं, उनका अपना कोई व्यक्तित्व था ही नहीं। क्योंकि भाई जब हमारी सोच नहीं है, हमारी पसंद नहीं है, नापसंद नहीं है, तो मेरी अपनी कोई पर्सनालिटी नहीं है। तो यहाँ पर माँ का जो स्वरूप उन्होंने प्रस्तुत किया उसे देख के लगता है कि पिताजी की सारी जातियों को सहना और बच्चों की सारी जायज़ नाजायज़ मांगों को पूरा करना माँ अपना कर्तव्य मानती थी कि मेरा जीवन यही है। उनकी अपनी सोच, अपने विचार कहीं थे ही नहीं, इसीलिए वो माँ को कभी अपना आदर्श बना नहीं पाई। क्यों? क्योंकि मनु की अपनी सोच थी, मनु का अपना विचार था, अपनी विचारधारा के तहत वो काम करना चाहती थी, अपनी पसंद नापसंद को स्टैंड करना जानती थी, इसलिए माँ को वो कभी अपना आदर्श नहीं बना पाई, क्योंकि माँ हमेशा दूसरों की चीज़ों को ही पूरा करने में लगी रहती थी, उनकी अपनी कोई चाहत नहीं थी, इसीलिए वो माँ को कभी भी एक आदर्श के रूप में अपना नहीं पाई।
लेखिका का माँ के साथ लगाव सहानुभूति के कारण उत्पन्न हुआ। अब सहानुभूति क्यों थी? पिताजी हमेशा उनके ऊपर क्रोध करते रहते थे, तो एक होता है ना सिंपैथी आ जाती है, अरे ये इनके साथ अरे बेचारी मम्मी पापा हमेशा डांटते ही रहते, तो वो एक जो सिंपैथी थी वो उसके रूप में इनके माँ के साथ लगाव जरूर था। अपने बच्चों की हर उचित अनुचित फरमाइश और जिद को पूरा करना उनकी विवशता बन जाता था। पिताजी की जातियों के प्रति उनकी सहिष्णुता में भी उनकी असहायता झलकती थी। पिताजी भाई गुस्सा हुए नहीं कि अपना सारा गुस्सा माँ पर निकालना है, तो वो चुपचाप सहती थी। उस प्रकार की मजबूरी और असहायता को लेखिका के विवेक ने कभी स्वीकार नहीं किया। इसी कारण उसने माँ के उन गुणों को अपना आदर्श नहीं बना पाई। उनके अंदर धीरजता, धीर, धैर्यता थी ही, सहिष्णुता थी, सब कुछ था, लेकिन वो सारी चीजें लेखिका के लिए आदर्श रूप में नहीं आ पाई। क्यों? क्योंकि माँ को उन्होंने अपना व्यक्तित्व प्रेजेंट करते हुए कभी नहीं देखा, इसलिए वो माँ को अपना आदर्श बना नहीं पाई। प्रश्न संख्या सत्रह है, बच्चों की फरमाइशों के प्रति माँ किस प्रकार का दृष्टिकोण रखती थी? अब जो भाई लेखिका को मिलाकर चार भाई बहन थे, बड़ी बहन सुशीला और दूसरी बहन हमारी मनु लेखिका, फिर दो भाई, ये चार बच्चे थे। इन चार बच्चों की फरमाइशें, भाई अब ये फरमाइशें सिर्फ खाने पीने की नहीं है, हर तरह की फरमाइश, जिस तरह की फरमाइश, उन फरमाइशों को पूरा करना माँ अपना कर्तव्य मानती थी। फरमाइश हो, जिद हो, जो कुछ भी हो, किसी तरीके से बस उसको पूरा करना माँ अपना कर्तव्य मानती थी, किसी भी तरीके से। हम्म? माँ बच्चों की फरमाइशों को पूरा करना अपना फर्ज समझती है। बच्चों की उचित या अनुचित हर तरह की जिद को वो पूरा कर देती है। ठीक है, अगर पर्सनल तौर पर मैं एज अ मदर अपने बारे में कहूँ तो जो जायज़ मांगे मैं उन्हें पूरा करती हूँ, नाजायज़ मांगों को मैं कभी नहीं पूरा करती। ठीक है, जो चीज़ें आपके लिए अच्छी हैं, सही हैं, वो हम पूरा कर देंगे, लेकिन इसके आगे आप कहो तो उन्हें मैं नहीं करूँगी। ठीक है, प्रश्न संख्या 18 है, पिताजी माँ पर हमेशा क्रोध क्यों करते थे? इसका सबसे बड़ा कारण था उनका पास्ट। ठीक है, पास्ट क्यों? एक समय वो काफ़ी उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी थी, समाज में मान सम्मान था, राजनीतिक रूप से वो सक्रिय थे, सब कुछ था, लेकिन किसी अपनों के कारण मिले घाटे ने, मतलब नुकसान ने, धोखे ने, विश्वासघात ने उनको अंदर तक भीतर से तोड़ दिया।
तो अब वो किसी पर विश्वास नहीं करते थे, हर किसी पे शक करते थे और इस शक के चलते कहीं ना कहीं उनके स्वभाव में बहुत ज़्यादा बदलाव आया। कहते हैं ना, स्वभाव में एक फ्रस्ट्रेशन आ जाना, सब कुछ हो जाना, ये सारी चीज़ें उनके अंदर स्वतः रूप से आ गई थी। अब ये सारा फ्रस्ट्रेशन वो कहीं ना कहीं माँ के ऊपर निकालते थे। कहीं से भी कुछ गलत हुआ, कुछ हुआ, चिड़चिड़ापन है, कुछ है, तो वो सारी चीज़ें कहाँ आकर वो माँ पर निकाल दिया करते थे। तो समझ में आया? तो क्रोध क्यों करते थे? क्योंकि उनको कहीं ना कहीं समाज से जो चीज़ों की उम्मीद थी वो उन्हें मिल नहीं रही थी। जो पहली सिचुएशन थी वो तो चलो जा चुकी थी, अब प्रेजेंट समय में भी जब उन्होंने शब्दकोश बनाया तो उन्हें मान सम्मान तो मिला <coughs> लेकिन उन्हें उतना पैसा नहीं मिला। तो वो भी एक कहते हैं ना अनसेटिस्फाइड सिचुएशन थी, जिसके अंदर उनके अंदर चिड़चिड़ापन आया तो उसका गुस्सा उन्होंने कहाँ उतार दिया? माँ पर उतार दिया। हम्म? घर की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी, परंतु पिताजी नवाबों की तरह खर्च करने के आदी थे, क्योंकि भाई पहले वाली आदत थी। इस कारण वे अपनी इच्छाएं पूरी नहीं कर पाते थे। उनकी महत्वाकांक्षाएं भी अधूरी रह गई थी। जो कुछ वो चाहते थे वो सब कहीं ना कहीं अधूरा रह गया था। पहले उन्हें हमेशा ही समाज में उच्च स्थान प्राप्त होता रहा, परंतु अब उनका महत्व कम होता जा रहा था। ये सारी परिस्थितियां उनके लिए यातनादायक बन चुकी थी, क्योंकि ये सारी चीजें, भाई पहले मेरे साथ ऐसा होता था, आज ऐसा होता है, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीजें अंदर ही अंदर उन्हें कचोटती थी, तकलीफ देती थी, ये होता था। इस प्रकार उनके मन में उपजी हुई कुंठा के कारण उत्पन्न क्रोध अत्यधिक सहनशील होने के कारण मां पर ही उतरता था, क्योंकि मां हर एक चीज को बर्दाश्त कर लेती थी। अब पिताजी के साथ वो जो फ्रस्ट्रेशन वाली सिचुएशन होती थी, वो फ्रस्ट्रेशन वाली सिचुएशन जो है में वो जब उनको मिलती नहीं थी चीज़ें जो उनके हिसाब से नहीं होती थी, तो वो सारा गुस्सा किस पे उतारते थे? वो माँ पर उतारते, क्योंकि माँ चुपचाप वो सारे गुस्से को सह लिया करती थी। इसलिए पिताजी ने अपने बच्चों को अपनी आर्थिक व्यवस्थाओं का भागीदार क्यों नहीं बनाया? देखिए, ये हम खाली मनु के पिताजी के लिए नहीं कहेंगे, आपके घर में भी होगा, सब जगह होगा। कभी ना कभी ऐसी सिचुएशन आती है कि फाइनेंशियली रूप से हम कहीं ना कहीं थोड़ा सा वीक पड़ जाते हैं, ठीक है ना। बहुत बहुत सिचुएशन, भाई हर समय ऐसा तो नहीं है कि भाई हर समय पैसा अच्छा आता रहे। कभी-कभी ऐसा होता है कि बिजनेस है तो नुकसान हो गया या सैलरी टाइम पे नहीं आई, कुछ ऐसा होता है कि हम फाइनेंशियली थोड़ा सा वीक हो जाते हैं, लेकिन अपनी ये वीकनेस हम बच्चों को बताना नहीं चाहते। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि हम उनको परेशान नहीं करना चाहते। हम ये चाहते हैं कि भाई चलिए जो परेशानी है वो हम तक रहे, बच्चे स्वच्छंद और उन्मुक्त होकर अपना विकास करें। हम्म? लेकिन हाँ, उन्हें भी एक दायरे में रहना हम सिखाते हैं कि उनकी मांगे हैं, ये सारी चीज़ें हैं, अपने एक दायरे के अंदर होनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए क्या है, पिताजी की आर्थिक स्थिति दिन प्रतिदिन खराब होती जा रही थी, परंतु उनका अहम भाव कम होने के स्थान पे और अधिक बढ़ता जा रहा था। अहम भाव, अहम भाव मतलब अहंकार।
अब देखिए, अहंकार ऐसा होता है ना, जब हम अक्सर क्या होता है, जो चीज़ें हमें एक्सपेक्ट करते हैं नहीं मिलती है तो हमें बहुत तकलीफ होती है और ये अहंकार हमारे अंदर का बढ़ता है। हुँ? यदि वे अपनी आर्थिक विवशताओं के बारे में अपने बच्चों को बताते तो उनके अहंग को ठेस पहुंचती, जो उन्हें स्वीकार नहीं था। यही कारण था कि पिताजी ने अपने बच्चों को अपनी आर्थिक विवशताओं का भागीदार नहीं बनाया। तो देखिए, मैंने जो रीज़न बताया अभी आपको कि हम पेरेंट्स, एज अ पेरेंट्स अपने बच्चों को अपनी फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में बताकर परेशान इसलिए नहीं करते क्योंकि हम नहीं चाहते कि उनके डेवलपमेंट में किसी भी तरह की परेशानी आए। लेकिन यहाँ पर रीज़न और था, वो था पिताजी का अहंकार, क्योंकि पिताजी ने जिन परिस्थितियों को देखा था उस परिस्थितियों ने इनके अहंकार को अभी तक बहुत ज़्यादा ठेस पहुंचाई थी। अब पिताजी नहीं चाहते थे कि उन वो पिता बच, बच्चे उनकी विवशता को समझें और उनके ऊपर उंगली उठाएं या कुछ भी उनके ऊपर कुछ कहें, तो इसलिए वो अपने अहंकार को किसी भी तरीके से ठेस नहीं पहुंचाना चाहते थे। इसलिए वो अपनी आर्थिक जो प्रॉब्लम्स चल रही थी, फाइनेंशियल प्रॉब्लम चल रही थी, उनको अपने बच्चों को नहीं बताते थे। प्रश्न संख्या 20 है, पिताजी के व्यक्तित्व के सकारात्मक पहलू किस कारण से समाप्त होते जा रहे थे? पॉजिटिव चीजें, है ना, पॉजिटिव चीजें कहीं ना कहीं निगेटिव उनके अंदर आती जा रही थी। जैसे उनका स्वभाव क्रोधी हो गया था, चिड़चिड़ापन आ गया था, शक्की हो गए थे, बहुत सारी ऐसी चीजें हुई थी। इसका सबसे बड़ा रीजन था अपने द्वारा दिया गया एक विश्वासघात। अपनों ने उन्हें आर्थिक रूप से नुकसान पहुंचाया था, जिसकी वजह से अब वो किसी पे भी विश्वास नहीं कर पाते थे, है ना। तो धीरे धीरे उनके व्यक्तित्व में वो अच्छे सकारात्मक पहलू जो हैं वो समाप्त हो रहे थे और नकारात्मक हावी हो रहे थे। अब उन चीज़ों को भी अगर वो सही करने की कोशिश कर रहे थे, यानी कि जैसे मान लीजिए समाज में वो मान सम्मान, प्रतिष्ठा और आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए उन्होंने शब्दकोश का निर्माण किया, तो उन्हें मान सम्मान तो मिला पर उतना नहीं जितना मिलना चाहिए, और दूसरा उन्हें पैसा तो उस रूप में उतना मिला ही नहीं। तो कहीं ना कहीं वो जो पॉजिटिव वे से काम भी कर रहे थे वो उतना स्वार्थ नहीं हो पा रहा था, जिसकी वजह से ये और ज़्यादा निगेटिव हो जा रहे थे। अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश के निर्माण के कारण पिताजी को यश और प्रतिष्ठा तो बहुत मिली, परंतु उन्हें कोई आर्थिक लाभ नहीं पहुंचा, फाइनेंशियली उनकी कंडीशन सुधर नहीं पाई। इस कारण उनकी आर्थिक स्थिति बदतर होती चली गई। गिरती हुई आर्थिक स्थिति के कारण ही पिताजी के व्यक्तित्व के सकारात्मक पहलू समाप्त होते जा रहे थे। तो उनके जीवन में, कहते हैं ना, हमारे जीवन में हमेशा कोई ना कोई मोटिवेशन होना चाहिए। वो मोटिवेशन अगर हमारी लाइफ में बना है तो हम पॉजिटिव हमेशा बने रहेंगे। लेकिन लेखि जो लेखिका के पिताजी हैं वो अगर कुछ पॉजिटिव कर भी रहे थे, कुछ एक लक्ष्य पा भी रहे थे, तो वो सही नहीं हो पा रहा था। तो जिस वजह से उनके लाइफ में निगेटिविटी भी बढ़ती जा रही, नकारात्मकता बढ़ जा रही थी, और जो इनके पॉजिटिव जितने भी बिहेवियर थे वो सब निगेटिव होते जा रहे थे।
प्रश्न संख्या 21, अजमेर पहुंचकर लेखिका के पिता ने किस अधूरे काम को पूरा किया? वो क्या था? अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश को पूर्ण करने का काम उन्होंने किया था। जब ये इंदौर में थे, उसके बाद जब यहाँ आए अजमेर में, तो यहाँ पर उन्होंने उसे पूरा किया। लेखिका के पिता जब इंदौर में थे तो उन्होंने अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश विषयवार तैयार करना प्रारंभ किया था, यानी कि उसे स्टार्ट किया था जब वो इंदौर में थे। आर्थिक संकट के कारण अजमेर आ जाने पर उन्होंने शब्दकोश रचना का अधूरा काम आगे बढ़ाया और उसे पूरा भी किया। तो उनकी लाइफ में बहुत बड़ा, क्या कहते हैं ना, ड्रास्टिक चेंज आया था जब वो इंदौर से अजमेर आए थे, और उस ड्रास्टिक चेंज के कारण काफ़ी कुछ उन्हें फेस करना पड़ा था, लेकिन उनका जो अधूरा काम था वो उन्होंने बाद में आकर पूरा किया था शब्दकोश को तैयार करने का। प्रश्न संख्या 22 है, लेखिक लेखिकी उपलब्धियों का जिक्र आने पर लेखिका संकोच से क्यों भर जाती थी? देखिए क्या होता, एज अ राइटर हमारी लेखिका मनु भंडारी ने बहुत ज़्यादा कहानियाँ लिखी, अचीवमेंट लिखी, लेकिन जब कोई उन्हें इस बारे में उनकी प्रशंसा करता तो वो कहीं ना कहीं संकोच में आ जाती, वो विश्वास नहीं कर पाती कि ये मेरी ही बड़ाई हो रही है, ये मेरे बारे में बात हो रही है, क्या मैंने सच में इतना काम किया है। तो एक तरीके से वो अपनी इस प्रशंसा के ऊपर यकीन नहीं कर पाती और वो संकोच से भर जाती थी। अब इसके पीछे का रीज़न क्या था? क्योंकि जब से लेखिका छोटी थी, छोटी में एकदम सांवली सी थी, दुबली पतली सी थी, जबकि उनकी बड़ी बहन सुशीला देखने में अच्छी थी, हष्ट-पुष्ट थी, तो हमेशा पिताजी को जो है ना वो सुशीला और इनको कंपेयर किया करते थे और हर चीज़ में वो सुशीला की बड़ाई करते और इनको जो है, क्योंकि इनका रंग सांवला था तो उन्हें सांवला रंग पसंद नहीं था। तो कहीं ना कहीं वो इस चीज़ की जो, जो कंपेयर करना का जो चीज़ें थी ना, इसके उनके अंदर एक कुंठा आ गई। कहते हैं ना कि नहीं मैं तो कोई चीज़ अच्छी कर ही नहीं सकती हूँ, मेरा मैं जब देखने में अच्छी नहीं हूँ, तो वो एक जो कुंठा थी वो उनके दिल के अंदर बैठ गई। आज जब वो इतना अच्छा काम कर लेती हैं, सब कुछ कर लेती हैं, लोग बड़ाई करते हैं, तो वो कुंठा कहीं ना कहीं उन पे आज भी हावी हो जाती है और उन्हें लगता है कि अरे क्या सच में मैं ऐसा इतना अच्छा काम कर सकती हूँ। हम्म? तो ये उनके बचपन की एक चीज़ थी जो उन्हें आज भी अपने लेखकीय उपलब्धियों में यकीन नहीं दिलाने देती है। लेखिका के पिताजी सदा उसकी खूब गोरी, स्वस्थ और हंसमुख बहन सुशीला की प्रशंसा करते रहते थे और काली तथा कमजोर होने के कारण लेखिका को हीन बताते थे कि भाई तुम देखने में अच्छी नहीं हो। इस कारण लेखिका के मन में ऐसे गहरे हीन भाव की ग्रंथि पैदा हो गई जिससे वह कभी भी उभर नहीं पाई। उनको हीनता आ गई कि भाई मैं ना देखने में अच्छी हूँ, ना मैं कोई काम अच्छा कर सकती हूँ, तो वो एक हीनता बैठ गई उनके अंदर।
अचेतन की किसी परत के नीचे दबी इस हीन भावना के कारण ही वह अपनी किसी भी उपलब्धि पर भरोसा नहीं कर पाती। मतलब आज वो इतनी बड़ी लेखिका बन गई हैं, लेकिन उसके बावजूद वो आज उनकी कोई प्रशंसा करे तो वो यकीन नहीं कर पाती, अरे मैं इतना अच्छा काम कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, ठीक है। इसी कारण उनकी लेखकी उपलब्धियों का जिक्र आने पर भी वह संकोच से भर उठती है कि अरे ये कैसे पॉसिबल है। हम्म, प्रश्न संख्या तेईस है, क्या लेखिका की माँ लेखिका का आदर्श बन पाई? नहीं, वो लेखिका की माँ लेखिका का आदर्श कभी भी नहीं बन पाई। इसका सबसे बड़ा रीजन था उनकी माँ का व्यक्तित्व, जो अपने लिए अपनी मर्जी के लिए कभी किसी के सामने कोई बात नहीं रखती थी, कभी स्टैंड नहीं करती थी, ठीक है ना। तो ये एक रीजन था कि वो कभी भी अपनी माँ को अपना आदर्श नहीं बना पाई। लेखिका की माँ एक अनपढ़ घरेलू महिला थी, उनमें धैर्य और सहन शक्ति अधिक थी, यानी कि जो कहते हैं ना पेशेंस जिसे हम बोलते हैं, वो उनके अंदर बहुत ज्यादा था। उनके सभी काम पति और बच्चों के इर्द गिर्द घूमते थे। मतलब मैं क्या, जैसे हम लोग होते हैं कि भाई ठीक है घर के काम हो गए, बच्चों के हो गए, पति का हो गया, सब हो गया, अब ये टाइम मेरा है, मुझे रेस्ट करने दो, मैं जो कुछ करूं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर उनकी माँ अपने लिए कभी कोई स्टैंड नहीं लेती थी कि ये मेरा है, मेरी मर्जी है, कुछ नहीं। वे हर समय सेवा में तत्पर रहती, जैसे उन सबका काम करते रहना ही उनका फर्ज है। इस तरह उनका कार्य क्षेत्र घर और रसोई तक सीमित था। उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी किसी से अपने लिए कुछ नहीं मांगा था। सदैव उन्होंने दूसरों को अपने पास से ही दिया था। माँ का त्याग और सहन सहनशीलता लेखिका का आदर्श कभी नहीं बन पाई। ये क्वालिटी उनके माँ के अंदर थी, लेकिन इन क्वालिटीज ने उनकी माँ को कहीं ना कहीं किसी गर्द में एक दबा के, उन्होंने अपना व्यक्तित्व उभारने की कोशिश कभी नहीं करी। लेकिन लेखिका जिस व्यक्तित्व की महिला थी, उनको ये था कि नहीं, मेरी अपनी पर्सनालिटी है, अपनी सोच है, और अपनी सोच के लिए वो लड़ना भी जानती थी, इसीलिए वो माँ को कभी आदर्श नहीं बना पाई। प्रश्न संख्या 24 है, गरीबी का जीवन पर प्रभाव पड़ता है कैसे? जाहिर सी बात है, फाइनेंशियली अगर हम वीक हैं, इस चीज का प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ेगा ही पड़ेगा। हमारी सोच पर पड़ेगा, हमारे क्रियाकलापों पर पड़ेगा, हमारे विचारों पर पड़ेगा, हमारे जीवन पर पड़ेगा। गरीबी कई तरीके से हमारे ऊपर हावी होती है, क्योंकि वो हमें आ, काम आगे करने से किसी ना किसी चीज़ों में रोक देती है, जिससे हम बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में आ जाते हैं। हम, हमें कहीं पर कोई एम नहीं दिखता, हम ये काम नहीं कर पाएंगे, हमें ऐसा समझ में आता है। मानव जीवन पर गरीबी का बुरा प्रभाव पड़ता है। गरीबी से मनुष्य के जीवन की खुशियां छिन जाती हैं, वह निराशा में डूब जाता है। उसे सदा अपने परिवार के पालन पोषण की चिंता सताती रहती है कि भाई मैं कैसे करूंगी या मैं कैसे करूंगा आगे चल के, अगर मैं पैसे मेरे पास नहीं होंगे तो मैं कैसे कर पाऊंगा। हम्म?
उसकी उदारता, सद, सदा हृदयता आदि भावनाएं भी नष्ट हो जाती हैं, ठीक है। वह कंजूस एवं शक्की बन जाता है। अब क्या होता है, हर चीज में हम हाथ रोको रोकेंगे तो हर चीज को हम शक्की नहीं, भाई ये अच्छा है कि नहीं अच्छा है, हम पैसे खर्च कर दें अच्छा नहीं निकले तो वो भी एक शक्कीपन आ जाता है, है ना। वह शुद्ध एवं कुंठित हो जाता है, उसमें काम करने का साहस भी धीमा पड़ जाता है। कभी-कभी उसका जीवन क्रोध और भय जैसे नकारात्मक भावों से भर जाता है। फिर क्या होता है कि जब हम कोई चीज़ कर नहीं पाते तो हमारे अंदर फ्रस्ट्रेशन आता है। ये फ्रस्ट्रेशन हमें निगेटिव थिंकिंग की तरफ लेके जाता है। जाहिर सी बात है, अगर हम जो चीज़ चा-, पाना चाह रहे हैं या करना चाह रहे हैं हमसे नहीं हो रहा है तो हमारे अंदर फ्रस्ट्रेशन आएगा, हम डिप्रेशन की तरफ जाएंगे और जो चीज़ें पॉजिटिव हैं हम हमेशा उसको निगेटिव वे में लेके जाएंगे, हमेशा उसका निगेटिव पॉइंट हम पहले देखना शुरू कर देते हैं। पठित पाठ में लेखिका के पिता को अमीरी से गरीबी के दिन देखने पड़े थे। वह अपनों के द्वारा धोखा दिए जाने पर गरीब हो गए थे, यानी कि अपनों ने धोखा दिया था तो वो गरीब हो गए थे। इस गरीबी ने कहीं ना कहीं उनको अपनी जो पहले जैसे नवाबी शौक थे उन श-, उन सारे शौक पर उन्हें कंट्रोल करना पड़ा, ठीक है। अपने रहन सहन के तरीकों में कमी लानी पड़ी, अपनी जो एक दिल कहते हैं ना दिल खोल चीज़ों को खर्च करने का होता है, बिना चिंता के खर्च करने की जो बात होती है, वो उन सारी चीज़ों पर रोक लगाई। इसके चलते धीरे धीरे उनके अंदर वो कुंठित होते गए और वो शक्की होते गए, क्रोधी होते गए। वो जितने पॉजिटिव थे वो धीरे धीरे निगेटिव की तरफ आते चले गए। तो ये बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं जब हमारे हाथ में पैसा ना हो। तो इसलिए कहते हैं ना भाई मनी पावर है, वो इसीलिए पावर है क्योंकि वो हमारे रास्तों को आगे बढ़ाने में सिर्फ एक हेल्प करती है, ठीक है ना। तो ये था हमारा चैप्टर एक कहानी यह भी। मनु भंडारी के व्यक्तित्व से जुड़ी बहुत सारी चीज़ें थी जिन्हें हमने पाठ में भी पढ़ा था और यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस भी देखे। तो इसी तरीके से हम और भी चैप्टर आपके लिए लेकर आ रहे हैं, क्योंकि अभी तो और चैप्टर हमारे बाकी हैं, अभी बुक में ही दो चैप्टर बाकी हैं और इसके अलावा हमारी नेक्स्ट बुक और है, तो उसे भी करेंगे। पेशेंसली सारे काम करते जाइए। हाँ, अभी रिसेंटली मेरे पास एक कमेंट आया कि मैम class 10th में हमारी सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी हो गई है, मगर अभी हिंदी की तैयारी हमने शुरू नहीं करी है, हम कैसे करें? तो उसके लिए हम बेस्ट तरीका आपको बता रहे हैं कि आप अभी भी आपके पास में इतना समय है, आप जो है कुछ पोर्शन लीजिए, आप एक चैप्टर लीजिए, एक दिन में आप दो चैप्टर कर सकते हो, एक नहीं कर सकते हो, एक चैप्टर करो, लेकिन पूरा थ्रू आउट पूरा करो। Detail explanation, NCERT question, multiple choice question, most important question, एक दिन में उठाओ और ये सारी चीज़ें पढ़ लो। ऐसे करते करते आप चारों ही चीज़ें यानी कि आपकी दोनों बुक, व्याकरण और लेखन तैयार हो जाएगा जल्दी जल्दी, ठीक है। तो इसको अच्छे से तैयार करिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you for watching, bye.